YouTube पर YouTube channel तो बना लिया, मगर YouTube पर वीडियो सही तरीके से अपलोड कैसे करूं? चैनल तो क्रिएट कर लिया मैंने, लेकिन मुझे वीडियो अपलोड करना तो अच्छे ढंग से आता नहीं है, तो वायरल कैसे होगा? तो दोस्तों आज का टॉपिक इसी के ऊपर है कि YouTube पर चैनल बनाने के बाद सही तरीके से वीडियो अपलोड आप करेंगे तभी जाके आपका वीडियो अच्छे से वायरल होगा। थंबनेल, टाइटल, टेक्स्ट, डिस्क्रिप्शन और उसमें जितनी सारी सेटिंग है ये किस प्रकार करेंगे, सारी चीज़ों के बारे में मैं नॉलेज देने वाला हूं। तो मेरा नाम है सौरभ राय और मुझे 6 साल हो गया YouTube पर काम करते हुए, और मैं आप लोगों के साथ अपने उन्हीं 6 साल का एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। तो चलिए बने रहिए वीडियो पे। आप लोग अगर YouTube पर अच्छे से वीडियो अपलोड करना सीखना चाहते हैं तो आप सही वीडियो पर क्लिक किए हैं। तो चलिए जल्दी जल्दी मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं और आपको वीडियो अपलोड करना सिखाते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपना YouTube जो ऐप है इसे ओपन कर लूँगा। तो YouTube open app को ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने चैनल को लॉगिन करना है। तो आपका जो भी चैनल होगा यहाँ पर शो करेगा, या तो आप गूगल अकाउंट से लॉगिन रहेंगे तो वो भी शो होगा। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर स्विच अकाउंट में करना है, आपके सारे चैनल दिखने लगेंगे। तो यहाँ पर आपको अपने चैनल पर लॉगिन हो जाना है। तो चैनल पर लॉगिन मैं हो चुका हूँ। अब चैनल पर लॉगिन होने के बाद आपको अपने व्यू चैनल पर क्लिक करना है। व्यू चैनल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना चैनल दिख जाएगा। अब अपने चैनल पर यहाँ पर जस्ट आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ये प्लस आइकॉन आपको दिख रहा होगा। तो इस प्लस आइकॉन को क्लिक कर दीजिएगा। प्लस आइकॉन को क्लिक करने के बाद आप अपने गैलरी पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आप जो भी फाइल या जो भी वीडियो आप एडिट करके रखेंगे वो आपके सामने में शो कर देगा। तो मैं भी आप लोगों को समझाने के लिए एक वीडियो ले ले रहा हूँ, जैसे कि ये 1 मिनट 15 सेकंड की ये जो वीडियो है इसको मैं क्लिक कर लूँगा। तो आप देखिए आपके सामने कुछ ऐसा आ जाएगा इंटरफेस। तो आपको कुछ नहीं, यहाँ पर आपको चेक करने के लिए देगा कि आप चेक कर सकते हैं कि आपके वीडियो में कौन सा पार्ट आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, सब चीज़ चेक कर सकते हैं सही वीडियो है कि नहीं।
हमारा मेहनत रंग लाया।
तो आप अच्छे से वीडियो को चेक करने के बाद यहाँ पर दबा दीजिएगा नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार का आपका इंटरफेस खुल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर ये ऊपर में नज़र आ रहा होगा पेंसिल का आइकॉन, तो इसे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद हमको अब आप हमारा थंबनेल चूज़ करना है, जो आप थंबनेल बनाकर रखेंगे। तो आप देख सकते हैं मेरे पास काफ़ी सारा थंबनेल है, तो मैं जो थंबनेल बनाकर रेडी करके रखा हूँ इस वीडियो के लिए वो थंबनेल मैं क्लिक कर लूँगा। तो आप देख सकते हैं ये थंबनेल मैंने चॉइस कर लिया। तो ये थंबनेल चॉइस करने के बाद यहाँ पर आपको डन का ऑप्शन आ जाएगा, तो डन को क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपका ये थंबनेल सेट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको अपना टाइटल लगाना है। जो भी आपका वीडियो रहेगा, जैसा भी वीडियो रहेगा, चाहे ब्लॉग से रिलेटेड हो या आपको कुकिंग से रिलेटेड हो या टैग से रिलेटेड हो या कैसा भी आपका जो वीडियो होगा उस प्रकार का आपको टाइटल यहाँ पर लगा देना है। तो अभी मैं यहाँ पर लगा दूंगा टाइटल। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपना टाइटल लगा लिया। अब इसी टाइटल को आपको कर देना कॉपी।
कॉपी करने के बाद चले जाना है आपको डिस्क्रिप्शन पे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना टाइटल जो आपने कॉपी किया उसे पेस्ट कर देना है और उसके बाद यहाँ पर कुछ हैशटैग लगा देना है, जो कि आपको हैशटैग ऐसा लगाना है जो कि वायरल हैशटैग हो। उसके बाद यहाँ पर जो आप टैग लगाने वाले आगे चलकर उस टैग को यहाँ पर your queries करके यहाँ पर उस टैग का कीवर्ड जो रहेगा उसे यहाँ पर आप लिख दीजिएगा। लिखने के बाद आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो रहेगा वो हो चुका है कंप्लीट। तो आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर याद रखना है विजिबिलिटी में हरदम यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेगा आपको, पब्लिश, अनलिस्ट, प्राइवेट। तो हरदम video upload करने से पहले हरदम इसको अनलिस्ट रखिएगा। अनलिस्ट रखने से क्या है कि आपको आगे और भी बहुत सारी सेटिंग करना है, वो सेटिंग करने में आपको सुविधा रहेगा। तो आप इसे अनलिस्ट ही रखें हरदम। अब अनलिस्ट रखने के बाद यहाँ पर ऑडियंस में आपको कुछ नहीं करना है, इसको no it's not made for kids जो लिखा है ये हमेशा ऐसा ही रहना चाहिए, तो इसको ऐसे ही रहने दीजिएगा। लोकेशन आपकी इच्छा, अगर आप लोकेशन डालना चाहते हैं तो लोकेशन डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट सिर्फ बनाने का आएगा, तो प्लेलिस्ट आप बनाकर अगर रेडी रखेंगे तो उस प्लेलिस्ट को सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो अल्टरेट कंटेंट, इसके बारे में मैं कुछ दिनों बाद आप लोगों के लिए एक अच्छा वीडियो लाने वाला हूँ, एकदम डिटेलिंग वीडियो। तो फिलहाल इसको ऐसे ही रहने देते हैं। Allow video and audience remix, इसको भी अलाउ रहने देते हैं। कमेंट्स को भी ऑन रहने देते हैं। अब आपका वीडियो अपलोडिंग करने के लिए फ़िलहाल का जो सेटिंग है वो एकदम कम्प्लीटली हो चुका है, तो इसे अब अपलोड कर देंगे। अब अपलोड चढ़ाने के बाद सी वीडियो पर क्लिक करेंगे और आपका वीडियो यहाँ पर शो करेगा और ये 1% से लेके 100% तक के अपलोड होगा। तो इसे आपका इंटरनेट फास्ट रहेगा तो जल्दी हो जाएगा, या तो कुछ समय लगेगा, तो इसे जल्दी अपलोड होने देते हैं। तो यहाँ पर हमारा वीडियो हो चुका कम्प्लीटली अपडेट। थोड़ा सा प्रोसेसिंग में समय लगेगा, कम से कम 2-4 मिनट। तो ये देख सकते हैं आप, हमारा रेडी टू वॉच लिख कर आ चुका है और हमारा वीडियो अच्छी तरीके से अपलोड हो चुका है। तो दोस्तों अब तक जो सेटिंग करना था वो तो हमने कर लिया, आपने देख भी लिया। अब जो मेन सेटिंग है वो हमको YT studio पर जाके ही होगा। तो हम चले जाएंगे YT studio पे, और YT studio पे हमारा जो वीडियो चैनल है वो चैनल ऐड होना चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पर चल जाएंगे कंटेंट पे। कंटेंट पे जाने के बाद यहाँ पर जो हमने वीडियो अपलोड किया था यूट्यूब ऐप पर, वो वीडियो यहाँ पर शो करने लगेगा, आप देख लो। तो इस वीडियो को क्लिक कर लेंगे। इस वीडियो को क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको पेंसिल का आइकॉन दिख रहा होगा, तो इस पेंसिल के आइकॉन को क्लिक कर लेंगे। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका सारा जो सेटिंग आपने YouTube पर अपलोड करने से पहले किया था वो सारा सेटिंग आप लोगों को दिख रहा होगा। डिस्क्रिप्शन ओके है, यहाँ पर आपका टाइटल ओके है, यहाँ पर आपका थंबनेल ओके है। अब यहाँ पर not made for kids ये हमने किया था, प्लेलिस्ट होगा तो प्लेलिस्ट में डाल दीजिएगा। अब अल्टरेट कंटेंट जो लिखा है यहाँ पर, अभी फ़िलहाल इसके बारे में मैं आपको डिटेल वीडियो कुछ दिनों बाद लाऊंगा, तो अभी फ़िलहाल आपको यहाँ पर नो कर देना है।
यहाँ पर नो कर देना है। नो करने के बाद आपको बैक आ जाना। बैक आने के बाद यहाँ पर not it's not including altered content लिख कर आ जाएगा। अब यहाँ पर टैग्स पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो आपने डिस्क्रिप्शन पर your queries करके लिखा था उसे ही यहाँ पर टैग के रूप में कीवर्ड्स लगा देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ टैग्स लगा लिया है और इसमें अपने चैनल का नाम भी आप लोगों को लिख देना है ताकि सर्च पे आपका वीडियो सबसे पहले आ सके। और अलाउ वीडियो ऑडियंस रिमिक्स इसको भी वैसे ही रहने देना है। यहाँ पर कैटेगरी में आपको पीपल एंड ब्लॉग, आपका कुकिंग चैनल होगा तो आप कुकिंग के हिसाब से, टेक्निकल चैनल होगा तो टेक्निकल के हिसाब से आप कैटेगरी चूज कर लेना। और यहाँ पर कमेंट्स को ऑन रहने देंगे, बाकी जो सेटिंग हो सारे सेटिंग वैसे ही रहने देंगे। अब बैक आ जाएंगे। अब आपका जो परफेक्टली वीडियो एकदम परफेक्टली सेटिंग हो चुका है वीडियो। अब यहाँ पर विजिबिलिटी में हमको पब्लिश कर देना है और पब्लिश करने के बाद यहाँ पर हमको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो सेव का बटन दिख रहा होगा इसे क्लिक कर देना है। तो आपका परफेक्टली वीडियो एकदम आप अच्छी तरीके से वीडियो अपलोड करना सीख चुके हैं। तो आप इस प्रकार से वीडियो अपलोड करेंगे तो आपका वीडियो काफ़ी अच्छे से रैंक करेगा, अच्छे से रीच जाएगा लोगों के पास और अच्छे खासे व्यूज़ आएंगे।
तो दोस्तों I hope so कि आप लोगों को वीडियो अपलोड करना अब अच्छे से आ जाएगा और इस पद्धति से आप वीडियो अगर अपलोड करते हैं तो आपका वीडियो अच्छे से रैंक करेगा, अच्छा सा व्यू आएगा और वायरल होने के चांसेस रहेगी। तो बिल्कुल मैं जैसा सिखाया ऐसा ही आप लोग वीडियो को डिस्क्रिप्शन, टाइटल, थंबनेल और सारा चीज अच्छे से लगाना, तब जाकर आपका वीडियो रैंक करेगा और अच्छे से वायरल होगा। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो से कुछ नॉलेज मिला होगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑल में सेलेक्ट करना, लाइक करना, कमेंट्स करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। तो आगे मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे से नॉलेजेबल वीडियो के साथ। Thank you so much for watching my video. जय हिंद।